बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to mother small kitchen. I hope सब ठीक ठाक, खुशबाश और खैरियत से होंगे। आइए आज बनाते हैं मज़ेदार सा पालक विद बोनलेस। तो सबसे पहले ऑयल डाले कढ़ाई में आधा कप, और ये भाई टी पॉट में मैंने ऑयल डाला है। फेंकने से बेहतर है कि इसको यूज़ में लाए। तो ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाए तो इसमें एक गट्ठी आध एक किलो पालक है तो उसके लिए एक जो वो होता है ना लहसुन का पूरा गट्टा, वो एक उसी में आठ दस जवे होती है ना, वही काफ़ी होता है। तो उसको छील के साफ़ करके पेस्ट बना ले, हल्का सा कूट ले, ज़्यादा नहीं, हल्का सा कूट के ऑयल में डाल दें। और जब लहसुन हल्का सा गोल्डन हो जाए तो फिर इसमें चिकन और टमाटर की बारी है। मैंने Boneless Chicken लिया है ब्रेस्ट का, आप लोग थाई का भी ले सकते हैं। ये है आधा ब्रेस्ट और उसको रफली काट लिया है, और साथ में दो अदद टमाटर को भी उसी ब्रेस्ट के ऊपर ही कद्दूकश कर लिया है। इसलिए कि टमाटर का छिलका हमारे घर में नहीं खाया जाता तो बुरा मानते हैं, तो इसलिए मैं उसको हमेशा से कद्दूकश कर लेती हूँ। तो टमाटर और चिकन जब हल्का सा हल्का सा सोते हो जाए तो फिर उसके बाद हमने मसाले डालने हैं। तो नमक हस्ब ज़ायका, साथ में चिकन किचन किंग मसाला चिकन के ऊपर डाल दे। थोड़ा सा चिकन है इसमें तो इसके लिए ज़रूरी है मसाला, वरना इसमें मसाला डालने की इतनी ज़रूरत नहीं होती। तो मैंने एक टेबलस्पून किचन किंग मसाला चिकन के ऊपर डाल दिया। साथ में धनिया एक टेबलस्पून कुटा हुआ भुना हुआ, साथ में ज़ीरा भुना हुआ, साबुत ज़ीरा है, इसको कूट के नहीं रखा। वैसे बहुत बारीक सा ज़ीरा आया था तो इसको कूटने की ज़रूरत नहीं थी। और साथ में एक चुटकी हल्दी, हल्दी की वजह से साग का कलर बहुत खूबसूरत ताज़ा रहता है। तो हल्दी इसमें आप लोग वैसे भी सेहत के लिए हल्दी अच्छी है अगर घर की हो, और वैसे साग का कलर भी बड़ा अच्छा निकल आता है। तो चिकन जब आधा कच्चा पक जाए तो चिकन को निकाल दें कढ़ाई से। अब ये है अदरक, जिसका पेस्ट मैंने बना के फ्रीज़र में रखना था तो बस उसी वक्त ताज़ा ताज़ा डाल दिया। अब बाकी अदरक जो एक किलो का अदरक है उसको मैं क्यूब्स में या एक शापर में डाल के उसको फ्रीज़ कर दूँगी। आजकल तो फ्रीज़र खाली पड़े हुए हैं तो उसको निकाल के फिर पीसेस में कर दूँगी। ये अब गलती से मैंने साग डाल दिया, लेकिन अब मैं दोबारा इस साग का पूरा गट्ठा निकाल के चिकन को साइड पे कर दूँगी। ये एक किलो साग है जिसमें तकरीबन डेढ़ गट्ठी आई है, और उसको मैंने पहले से काट के फिर धो के और जब उसका पानी निकल गया तो फ्रीज़र में रख लिया।
अब चिकन को निकालने के लिए मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया ताकि मसाले थोड़े से रह जाए और खाली चिकन निकाल दूँ। इस वजह से कि जब चिकन और साग एक साथ पकेंगे तो चिकन का कलर बहुत डार्क हो जाएगा। तो जब आधा पक आधा पक जाए ना चिकन तो उसको निकाल के, वैसे जब साग पक जाएगा तो उसमें डाल के दम पे रख देंगे तो चिकन हो जाएगा। चिकन चाहे ब्रेस्ट हो या ताई हो, ये बहुत जल्दी पक जाता है, अंडे की तरफ जल्दी पक जाता है। तो इससे बेहतर है कि इसको निकाल के साइड पर रखें ताकि इसका कलर भी खूबसूरत रहे चिकन का ताज़ा ताज़ा फ्रेश और साग भी मसालों में पक जाए। वैसे टूटता भी नहीं है, साबुत रह जाता है। तो इस वजह से मैं चाहे दाल हो, चिकन हो, गोश्त हो या आलू हो, वो मैं निकाल के साइड पे रख देती हूँ। अब जो मसाला या ग्रेवी है वो वापस डाल देंगे और जो साग की पूरी गट्टी है वो डाल देंगे। और इसको थोड़ा सा तोड़ के, बर्फ़ है बहुत जल्दी गल जाता है, लेकिन फिर भी इसको थोड़ा सा दरमियान से एक दो हिस्से करके उसके ऊपर ढक्कन रख देंगे। बहुत सख्त है बर्फ़ है, वैसे जब इसके ऊपर ढक्कन रख लेते हैं साग के ऊपर तो बहुत जल्दी ये मेल्ट हो जाता है। तो मैं एक दो दिन पहले साग ला के उसको बना के फ्रीज़र में रख देती हूँ, जिस टाइम पकाना हो तो निकाल लेती हूँ। आजकल तो मौसम आ रहा है तो साग बड़ा मज़े का आया हुआ है, तो जब भी लाए, ज़ाहिर है दूर से लाने पड़ते हैं, तो उसको ला के बना के रखे ताकि एक दो दिन ज़्यादा नहीं, उससे अगर ज़्यादा रखेंगे तो साग काला हो जाता है। तो बस एक हफ्ते तक का भी होता है रखना, तो उसके लिए बहुत मज़े का लगता है। और ये है तकरीबन साग भी गल गई है, तैयार है। बीस मिनट में जब ढक्कन रख दिया तो बीस मिनट बाद जब ढक्कन उठा दिया तो तकरीबन साग तैयार थी। तो अब इसमें मैंने चिकन डाल दिया और अब मिक्स कर लेंगे चिकन और साग को। नमक वगैरह आप लोग चेक कर ले, अपने हिसाब से डाल दें। हम मिर्चें कम ही खाते हैं, ना खाने के बराबर, तो जिसको खाना होता है उसके लिए सामने काट के रख देंगे। अब दम पे रख दिया तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट, बिल्कुल हल्की आंच पे, जो दिए की तरह होता है उससे भी कम। सिर्फ आंखों को नज़र आ रहा था कि ये चूल्हे पे रखा हुआ है। और जब खाने का टाइम हुआ तो अब निकाल लेते हैं मज़े से। बहुत मज़े का, बहुत आसानी से बन जाता है। कोई ख़ास मसाले, कोई ख़ास रेसिपी नहीं है। और आप लोग भी बनाएं, फिर मेरे साथ शेयर करें। और अगर आपके पास देसी घी हो तो वो भी डाल दें, मेरे पास नहीं है तो था तो आज तो मैंने नहीं डाला। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करो। एक दफ़ा साग को बना के खा के दिखाइए। और साथ में मैंने रख दिए बच्ची के लिए उबले हुए अंडे जो बहुत शौक से खाती है। और ये है हमारी साग और साथ में Boneless Chicken.
वैसे बच्चे भी शौक़ से खाते हैं, बड़े भी तो आसानी से बनने वाला सालन है तो मौसम भी है तो दस्तूर भी है तो बनाएँ और खाइए, फिर शेयर करें कि किस तरह बनी है। अल्लाह सबको खुश आबाद रखे, सबको बच्चों की खुशियाँ दिखाए और अल्लाह रहमत की बारिश बरसाए ताकि मौसम भी ठंडा हो जाए और ये खुश्की और बीमारियाँ भी ख़त्म हो जाए। तो साग को थोड़ा सा चेक कर लेते हैं कि कैसा बना है। वैसे बना तो मज़े का है, जो चीज़ आँखों को अच्छी लगे तो वो खाने में भी अच्छी लगती है। तो एक दफ़ा थोड़ा सा एक नवाला, वैसे मुझे भी साग बहुत पसंद है, हमारे घर में बड़े शौक़ से खाया जाता है। बहुत गर्म है, लेकिन चेक करके देखते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।